महँगाई भत्ता के लिए एक दमदार खबर आई हुई है जो सभी शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों को खुश कर देगी। साथ ही जो भी गवर्नमेंट कर्मचारी हैं, वो चाहे किसी भी ग्रेड के हों, किसी भी वर्ग के हों, उन सभी के लिए ये जानकारी है। इसलिए आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं आपको एक ऐसा आदेश दिखाने वाला हूँ जहाँ पर महँगाई भत्ता से संबंधित कुछ जानकारी दी गई है। हेलो साथियों, नमस्कार। आप देख रहे हैं DailyGrow यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता ही है, इस वीडियो में हम लोग DA यानी कि महँगाई भत्ता से संबंधित ये आदेश देखने वाले हैं। तो ये जो आदेश जारी किया गया है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओर से ministry of finance department expenditure है। तो ये राज्यसभा इस जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और ये जो 9 मार्च को का ये फ्रीजिंग DA के बारे में ये जानकारी देता है, फ्रीजिंग ऑफ DA. और उसके बाद मेन पॉइंट पर हम लोग चलते हैं जो हमें देखना है इसमें, जिसकी हमें आवश्यकता है वो। सबसे पहले तो भी यहाँ पर क्वेश्चंस किए गए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। श्री नारायण भाई जी Rathwa, will the minister of finance be pleased to state, question number 1 यानी कि ए नंबर है यहाँ पर, whether freezing of dearness allowance और to central government employees pensioners till July 2021 has subjected them to, uh, undue hardship. उसके बाद सेकंड ने यहाँ पर क्वेश्चन है, if so the reason for not restoring DA to central government employees and pensioners before July 2021। और थर्ड है यहीं पर, whether central government employees and pensioners are not entitled to 3 installments of DA and if so whether government would also release these installments and if not reasons therefore. तो इसी के सापेक्ष में जो उत्तर दिए गए हैं माननीय, अ, मिनिस्टर यानी कि मंत्री of state in the ministry of finance Shri Anurag Thakur ji द्वारा। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे, तो यहाँ पर सबसे पहला जो आंसर ए एंड बी यानी पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन, उसके आंसर क्या है। In view of the crisis arising out of COVID nineteen pandemic, the government has decided to freeze 3 installments of dearness allowance and dearness relief to central government employees and pensioners due from 1/1/2020 one seven two thousand twenty and one one two thousand twenty one. The amount, ये रुपए यहाँ पर लिखे हुए हैं सैंतीस हज़ार पाँच सौ तीस crore saved on this account will help to tide over the economic impact of COVID-19 pandemic. इसके बाद में सी नंबर पर यहाँ पर जो उत्तर है, यानी कि सी नंबर क्वेश्चंस का वो है, as and when the decision to release the future installments of dearness allowance due to 1/7/2021 is taken, the rates of DA as affected from 1/1/2020, 1/7/2020 and 1/1/2021 will be restored prospectively and will be subsumed, subsumed in the cumulative revised rates effective from 1/7/21. तो यहाँ पर जो, जो ये अंतिम वाला पॉइंट है, ये साफ-साफ लिखा हुआ है, जैसा कि आपने देखा कि जो फ्रीज कर दिया गया था कोविड नाइन्टीन के कारण और जो हमारी इकोनॉमी है उसको इतने रुपए से कुछ सेव करने के लिए, इस पैसे से जो DA नहीं दिया गया उससे इतना फंड रहा जिससे कि इकोनॉमी पर, पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा, उसको कुछ हेल्प किया। उसी प्रकार से यहाँ पर जो हमारे DA लगने थे वो कब कब लगने थे, एक एक दो हज़ार बीस को, उसके बाद में एक सात दो हज़ार बीस को और एक एक दो हज़ार इक्कीस को। Will be restored prospectively and will be subsumed in the cumulative revised rates affected effective from एक सात दो हज़ार इक्कीस। यानी कि ये सभी जो DAs हैं आपको वो एक सात दो हज़ार यानी कि एक जुलाई से दो हज़ार इक्कीस से मिलेंगे, ऐसा इसमें लिखा हुआ है। और इसका पीडीएफ यानी कि ये पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और Telegram channel पर मिल जाएंगे, वहाँ से आप इसको डिटेल में देख सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।